जय हिंद दोस्तों, पिछले क्लास में हम लोग प्रश्नावली 1.2 का दूसरा क्वेश्चन तक सॉल्व कर लिए थे। अब हम तीसरा क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जिसमें लिखा हुआ है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित, यहाँ पर तीन को क्वेश्चन दिया, तीनों क्वेश्चन को सॉल्व करना है, एचसीएफ और एलसीएम निकालना है। किस विधि द्वारा? यहाँ ध्यान दीजिए, बोला जा रहा है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। तो चलिए हम लोग देखते हैं कैसे एचसीएफ और एलसीएम निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। तो पहला क्वेश्चन है बारह, पंद्रह और इक्कीस। तो सबसे पहले ये तीनों संख्याओं को हम लोग अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो बारह है, पंद्रह है और इक्कीस है। तो बारह को होगा दो गुने दो गुने तीन, इसका होगा तीन गुने पाँच, पाँच तीन पंद्रह, और ये दो दूनी चार, चार तीन बारह, और तीन सते इक्कीस। अब यहाँ पर हम लोग इसको सजा के लिखेंगे तो दो दो बार लिखा है, दो का पावर दो, तीन एक बार है, तीन का पावर एक, यानी नहीं भी लिखा जाए पावर तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसमें पाँच और सात नहीं है तो पाँच के पावर जीरो और सात के पावर जीरो हो गया। उसके बाद यहाँ देखिए ध्यान से, इसमें तीन एक बार है तो एक बार लिखाएगा, पाँच एक बार है तो पाँच भी एक बार लिखाएगा, लेकिन इसमें दो नहीं है और सात नहीं है तो दो के पावर जीरो और सात के पावर जीरो। अब यहाँ देखेंगे हम लोग तीन और सात तो है, लेकिन दो और पाँच नहीं है तो दो का पावर जीरो और पाँच का पावर जीरो होगा। अब हम लोग को यहाँ पर निकालना है एच सी एफ और एल सी एम। तो ये अभाज्य गुणनखंड हो गया तीनों संख्याओं का। अब निकालेंगे एच सी एफ, तो लिखेंगे एच सी एफ कितना कितना है, तो बारह, पंद्रह और इक्कीस बराबर प्रत्येक प्रत्येक उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ अभाज्य अभाज्य गुणनखंडों के न्यूनतम घातों का गुणनफल बराबर। चूँकि बेसिक में बताया गया है कि न्यूनतम घात वाला संख्याओं का गुणनफल को हम लोग एचसीएफ कहते हैं और अधिकतम घातों वाला संख्याओं का गुणनफल को हम लोग एलसीएम कहते हैं। तो एचसीएफ निकाल रहे हैं तो न्यूनतम घात, इसमें देखिए दो का न्यूनतम घात कितना है पूरा में, तो जीरो। फिर उसके बाद तीन का अधिकतम न्यूनतम घात कितना है, तो एक।
उसके बाद पाँच का पाँच का भी ज़ीरो है। और सात का देखिए, सात का न्यूनतम घात कितना है, ये भी ज़ीरो है। इसको अगर सॉल्व करें तो ये हो गया एक, ये हो गया तीन, ये भी हो गया एक और ये भी हो गया एक। एक होने का कारण हम बताए थे कि किसी भी नंबर के पावर अगर ज़ीरो होगा तो बिना कहे पूछे एक लिख दीजिए। अब यहाँ पर देखिए, इस सभी संख्याओं में अगर गुना करा दे तो आता है तीन, यानी एच सी एफ कितना हो गया, थ्री हो गया। उसके बाद हम लोग को निकालना है L C M. L C M बारह, पंद्रह और इक्कीस बराबर होगा प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों के अधिकतम घातों का गुणनफल बराबर, देखिए अधिकतम घातों का गुणनफल जो होता है एलसीएम होता है। तो अधिकतम घात दो का कितना है, दो, तीन का अधिकतम घात कितना है तो एक, पाँच का अधिकतम घात तो अकेले होगा पाँच, और यहाँ सात का अधिकतम घात तो सात, यहाँ पर दो दूनी चार, चार गुने तीन गुने पाँच गुने सात, अगर ये सबको गुना करा दिया जाए तो गुना करने पर चार सौ बीस हो जाएगा। कितना होगा, चार सौ बीस। यही इसका आंसर हुआ। यहाँ लिखेंगे एच सी एफ बराबर तीन और एल सी एम बराबर चार सौ बीस, ये इसका आंसर हुआ। अब हम लोग अगला क्वेश्चन को देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखिए, लिखा हुआ है सत्रह, तेईस और उन्नीस को, उनतीस को एच सी एफ और एल सी एम किस विधि से निकालना है, तो अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। यहाँ लिखते हैं दूसरा क्वेश्चन, सत्रह, तेईस और उनतीस है। सत्रह को ये देखिए सभी अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या का एच सी एफ वन होता है, ये पहले भी हम बता चुके हैं। यहाँ देखिए one into seventeen, one into twenty three, one into twenty nine. यहाँ पर यह संख्या जितने भी हैं सभी संख्या एक और स्वयं से करती हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे अब इसको सजा कर तो एक गुने सत्रह गुने यहाँ पर तेईस नहीं तो तेईस के पावर जीरो और उनतीस नहीं तो उनतीस के पावर भी जीरो। इसमें एक है लेकिन इसमें क्या नहीं है, तो इसमें नहीं है सत्रह नहीं है, सत्रह के पावर जीरो, तेईस के पावर एक रहेगा और उनतीस के पावर जीरो, क्योंकि इसमें उनतीस है ही नहीं। अब यहाँ फिर देखिए इसमें भी एक है, सत्रह इसमें भी नहीं है तो सत्रह का पावर जीरो, तेईस इसमें भी नहीं तो तेईस के पावर भी जीरो, और उनतीस है तो उनतीस के उनतीस रहने दिए। अब निकालना है एच सी एफ, तो लिखेंगे एच सी एफ़ कितना कितना है? सत्रह, तेईस और उनतीस बराबर प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों के न्यूनतम घातों के गुणनफल बराबर। न्यूनतम घात कितना है? एक का एक, सत्रह का न्यूनतम घात जीरो, तेईस का न्यूनतम घात जीरो और उनतीस का न्यूनतम घात ये भी जीरो है। तो एक गुने सत्रह के पावर जीरो है तो एक, तेईस का पावर भी जीरो तो ये भी एक, उनतीस का पावर जीरो है तो ये भी एक। एक गुने एक गुने एक गुने एक करेंगे तो इसका आंसर होगा एक। यानी एच सी एफ कितना मालूम हो गया है? वन मालूम हुआ। अब निकालते हैं L C M. L C M कितना कितना है? एल सी एम है सत्रह, तेईस और सॉरी इसमें और लिखना भूल गया, आप आप लोग यहाँ पर और लिख लीजिएगा, और उनतीस, और यहाँ पर हो गया उनतीस। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अधिकतम घात होता है, यहाँ लिखा है प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों के अधिकतम घातों के गुणनफल बराबर। अधिकतम घातों का गुणनफल क्या क्या है? अधिकतम घात एक का अधिकतम घात एक, सत्रह का अधिकतम घात एक है, सत्रह के सत्रह, तेईस का भी अधिकतम घात कितना है? तेईस है। और यहाँ पर उनतीस का अधिकतम घात भी कितना है? तो उनतीस है। तो यहाँ पर ये सबको गुना करके आप लोग लिख लीजिए, लगभग आएगा ग्यारह सौ उनचालीस। तो यहाँ पर हम लोग को एच सी एफ बराबर हो गया वन और एल सी एम बराबर हो गया ग्यारह सौ उनचालीस। इस प्रकार से हम लोग दूसरा क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए। अब बचा है तीसरा क्वेश्चन, तो तीसरा क्वेश्चन को देखिएगा। अब हम लोग सॉल्व करेंगे तीसरा के तीसरा क्वेश्चन। बोल रहा है आठ, नौ और पच्चीस का एल सी एम और एच सी एफ निकालिए अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। तो सबसे पहले तीनों संख्याओं को लिख लेते हैं। कितना कितना है? आठ है, नौ है और पच्चीस है। तो आठ का अगर गुणनखंड किया जाए तो दो गुने दो गुने दो होगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ। अगर तीन का किया जाए तो तीन, नौ का किया जाए तो नौ, तीन गुने तीन, और पच्चीस के अंदर पाँच गुने पाँच। तो यहाँ पर देखिए दो के पावर तीन, तीन के पावर दो और पाँच के पावर दो। इसमें देखिए तीन शामिल नहीं तो तीन के पावर ज़ीरो, पाँच भी शामिल नहीं तो पाँच के पावर ज़ीरो। इसमें दो शामिल नहीं है तो दो का पावर ज़ीरो और पाँच भी शामिल नहीं तो पाँच का पावर ज़ीरो। यहाँ पर तीन शामिल, दो शामिल नहीं तो दो का पावर ज़ीरो और तीन शामिल नहीं तो तीन का पावर ज़ीरो। फिर वही काम करेंगे, लिखेंगे एच सी एफ़ आठ, नौ और पच्चीस बराबर। लिखेंगे प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों के न्यूनतम घातों के गुणनफल बराबर। देखिए, उभयनिष्ठ का मतलब वो संख्या जो सभी में मौजूद हो, जो सभी में मौजूद हो तो उसको उभयनिष्ठ कहते हैं। यहाँ पर देखिए, दो सब में मौजूद नहीं है तो दो का अधिकतम घात कितना है? ज़ीरो है। तीन भी सब में मौजूद नहीं है तो तीन का अधिकतम घात कितना है? ज़ीरो है। पाँच भी सब में शामिल है तो पाँच का अधिकतम घात कितना सॉरी सॉरी न्यूनतम घात न्यूनतम घात कितना है? ज़ीरो है। यहाँ पर दो का न्यूनतम घात ज़ीरो, यानी किसी भी संख्या का घात अगर ज़ीरो हो तो उसका मान वन होता है। अब देखिए, वन गुने वन गुने वन, यानी इसका एच सी एफ़ कितना मालूम हो गया? वन। अब लिखेंगे L C M L C M आठ, नौ और पच्चीस। यहाँ लिखाएगा प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों के न्यूनतम सॉरी अधिकतम घातों का गुणनफल, घातों का गुणनफल बराबर होगा। देखिए यहाँ पर अधिक, अधिकतम घात वाला संख्या को चुनना है। तो यहाँ दो का अधिकतम घात कितना है? तीन। तीन का अधिकतम घात कितना है? दो। और पाँच का भी अधिकतम घात कितना है? तो ये है दो। तो दो गुने दो गुने दो, तीन गुने तीन, और यहाँ हो गया पाँच गुने पाँच। देखिए पचास पच्चीस पच्चीस गुने अगर आठ किया जाए तो होता है डेढ़ सौ।
और यहाँ पर है तीन तीन नौ, पंद्रह नौ होता है, नहीं सॉरी गलती हो गया, पचास पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, सौ गुने दो करें दो सौ, और दो सौ गुने नौ, नौ दूनी अठारह सौ हो गया। कितना हो गया? अठारह सौ। तो यहाँ पर एल सी एम हो गया अठारह सौ और एच सी एफ हो गया वन। यहाँ लिखेंगे एच सी एफ बराबर वन और एल सी एम बराबर अठारह सौ, ये इसका आंसर हो गया। तो इस प्रकार से हम लोग तीसरे क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिए। अब हम लोग चौथे क्वेश्चन को देखें कि चौथा क्वेश्चन में है क्या और बोल क्या रहा है, हमसे क्या पूछ रहा है वो। तो अब हम लोग चौथा क्वेश्चन देखेंगे। चौथा क्वेश्चन में क्या है, कहता है कि एच सी एफ तीन सौ छः छः सौ संतावन बराबर नौ है, यानी ये दोनों संख्याओं का एच सी एफ कितना दिया है, नौ दिया हुआ है। तो एल सी एम तीन सौ छः और छः सौ संतावन को ज्ञात करना है, यानी एल सी एम ज्ञात करना है इसका। तो हम लोग पढ़े हैं कि एल सी एम बराबर होता है सूत्र, एल सी एम कितना कितना का है, तीन सौ छः और छः सौ संतावन बराबर होगा ए गुने बी बटा एच सी एफ ए बी होता है। यहाँ पर हम पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं। देखिए लिखा हुआ रहता है कि दो संख्या ए बी दिया हुआ है, तो दोनों संख्या को ए बी देने पर दोनों एल सी एम और एच सी एफ का गुणनफल दोनों संख्याओं गुणनफल के बराबर होता है, हम बेसिक में भी बता चुके हैं। तो मानते हैं कि यहाँ पर ए बराबर इतना है, बी बराबर ये दिया हुआ है और इसका एच सी एफ इतना दिया हुआ है, तो किस प्रकार बनाएंगे हम लोग। सूत्र होता है एच सी एफ ए और बी गुने एल सी एम ए और बी बराबर ए गुने बी होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एल एच सी एफ दिया है, निकालना है एल सी एम, तो एल सी एम को हम इधर ही रहने देते हैं, ए और बी बराबर सूत्र हो जाएगा ए गुने बी बटा एच सी एफ ए और बी, यानी ए गुने बी बटा एच सी एफ ए और बी का एच सी एफ निकाल के हमको भाग करा देना होगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा जाएगा L C L C M A के यहाँ पर है तीन सौ छः और बी के यहाँ पर है छः सौ संतावन। तो यहाँ पर ए के यहाँ पर तीन सौ छः हो जाएगा और बी के छः सौ संतावन हो जाएगा। बटा में लिख देंगे हम लोग यहाँ इसका इसका एच सी एफ कितना दिया हुआ है, इसका एच सी एफ देखिए दिया हुआ है नौ, नौ लिख दिए। नौ से इसको काटेंगे तो हो जाएगा नौ सत्ते तिरसठ, यहाँ बचेगा दो हो गया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस। अगर तिहत्तर से इतना में हम लोग गुना करेंगे तो लगभग बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस होता है। यही आपका आंसर हो गया एल सी एम। तो चौथा क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब हम लोग अगला क्वेश्चन को देखते हैं। हम लोग फाइव नंबर के क्वेश्चन देखेंगे जिसमें लिखा हुआ है कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या के लिए संख्या सिक्स पावर एन अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। यानी हमको जांच करके ये दिखाना है कि सिक्स का कोई भी पावर में कितनों भी संख्या रहेगा तो क्या ये लास्ट में जाकर जीरो पर समाप्त तो हो सकता है, ये हम लोग को चेक करना है। तो आइए हम देखते हैं किस किस प्रकार इसको चेक करेंगे या जांच करेंगे। हम देखते हैं कि सिक्स के पावर वन बराबर होगा सिक्स, यानी टू इंटू थ्री। तो यहाँ टू इंटू थ्री है, ये कभी जीरो पर समाप्त नहीं हो सकता है। फिर हम सिक्स के पावर ले लेते हैं टू, एन एक प्राकृत संख्या तो एन का मान one two three four five होगा। यहाँ पर देखिए अब एन बराबर हम लिए टू, तो यहाँ हो जाएगा छः छः छत्तीस, कितना हो जाएगा छः इंटू छः, यानी हम यहाँ लिख सकते हैं दो गुने तीन। अब इस सिक्स के लिए दो गुने तीन, यहाँ पर देखिए ये भी जीरो पर समाप्त नहीं हो रहा है। आगे लेते हैं थ्री बराबर six into six into six, इस सिक्स के लिए टू इंटू थ्री, इस सिक्स के लिए टू इंटू थ्री, इस सिक्स के लिए टू इंटू थ्री। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये इसका कितनों भी आप पावर रखिएगा तो टू और थ्री के अलावा और कोई संख्या नहीं मिलेगा। और टू और थ्री का मल्टीपल हमेशा जो होता है सिक्स होता है, ये जीरो पर समाप्त नहीं होगा। देखिए फोर लेके भी चेक कर लेते हैं, six into six into six into six होगा two into three, two into three, two into three, two into three. तो एक ही उपाय है, यदि इसका अभाज्य गुणनखंड दो के अलावे पाँच होता, दो के अलावे पाँच होता तब जाके इसका अंत वाला जो अंक होगा वो जीरो हो सकता था, लेकिन यहाँ पर दो और तीन के अलावे नहीं है, अतः ये ये किसी भी संख्या के लिए इसका अंक जो होगा जीरो पर समाप्त नहीं होगा। यहाँ लिख देंगे अतः सिक्स का अभाज्य गुणनखंड दो और तीन होता है, इसीलिए इसीलिए सिक्स के पावर एन किसी भी प्राकृत संख्या के लिए ज़ीरो पर अंत नहीं होगा, यानी इसका आंसर नहीं होगा। बस इतना ही सॉल्व करना है। आप यहाँ पर सिक्स के पावर कुछ भी रख दीजिए और दो और पाँच, दो और तीन के अलावा में कुछ नहीं आएगा। अगर इसमें कोई एक संख्या पाँच भी अगर गुणनखंड होता दो और सिक्स का, ए सॉरी सिक्स का, एक संख्या पाँच भी अगर इसमें एक गुणनखंड अभाज्य गुणनखंड हो जाता तो ये जीरो पर समाप्त हो सकता था, लेकिन दो और तीन के अलावा और कुछ नहीं आता है, इसीलिए ये जीरो पर समाप्त नहीं हो सकता है। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे सिक्स नंबर का क्वेश्चन। अब हम लोग को सिक्स नंबर का क्वेश्चन में है कि व्याख्या कीजिए कि सात गुने ग्यारह गुने तेरह जोड़ तेरह और छः गुने सॉरी सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक जोड़ पाँच भाज्य संख्या क्यों। ये दिखाना है कि ये क्यों भाज्य संख्या और ये क्यों भाज्य संख्या। तो चलिए पहले हम लोग इसको क्लियर कर लेते हैं कि ये क्यों भाज्य संख्या है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सात गुने ग्यारह गुने तेरह जोड़ तेरह। सबसे पहली बात यहाँ पर देख लीजिए कि जितने भी संख्या है एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या का गुणनफल गुना भी अभाज्य संख्या होता है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। सॉरी गलती हो गया। देखिए यहाँ पे इस संख्या को अगर गुना करते हैं तो लगभग एक हज़ार एक प्लस तेरह आता है और एक हज़ार एक में तेरह जोड़ते तो दस सौ चौदह आ जाएगा, जो कि ये जो है सो दस सौ चौदह जो है लिखेंगे दस सौ चौदह एक और अपने आप के यानी स्वयं के अलावे भी और संख्याओं से विभाज्य है या विभाज विभाज्य या विभाजित होगा। अतः हम कह सकते हैं कि सात गुने ग्यारह गुने तेरह जोड़ तेरह एक भाज्य संख्या है। देखिए जो संख्या एक और स्वयं के अलावे और संख्या से कटता है तो उसको हम लोग भाज्य या यौगिक संख्या कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर दस सौ चौदह देख रहे हैं, दस सौ चौदह एक से भी कटेगा, अपने आप से भी कटेगा, दो से भी कट सकता है। कटेगा कि नहीं कटेगा? दो से, चूँकि सम संख्या है तो यहाँ पर अपने आप के अलावा और संख्या से कट रहा है, इसीलिए कौन सा संख्या हो जाएगा? यौगिक संख्या या भाज्य संख्या होगा। उसी प्रकार आप दूसरा देखते हैं। अब दिया हुआ है सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक जोड़ पाँच। तो अगर इस संख्या को गुना करने, करते हैं हम लोग तो यहाँ पर ये सभी को गुना करने पर हमको मिलेगा, ये सबको यहाँ से यहाँ तक गुना करेंगे तो पचास पाँच हज़ार चालीस मिलता है। और इसमें पाँच और जोड़ देंगे तो हो जाएगा पाँच हज़ार पैंतालीस, जो कि एक से भी कटेगा, अपने आप से भी कटेगा, हो सकता है तीन से भी कट सकता है ये। देखिए, पाँच पाँच दस चार चौदह तो तीन से नहीं कटेगा, लेकिन पाँच से कटेगा। और ये देखिए, पाँच से कटने के बाद ये जब एक और स्वयं के अलावा और किसी संख्या से कट न गया तो ये कौन सा संख्या हो गया? भाज्य संख्या हो गया। तो यहाँ भी लिखेंगे पाँच हज़ार पैंतालीस, एक और, थोड़ा कॉमा देते हैं, एक और स्वयं के अलावे भी और संख्याओं से विभाजित है, विभाजित होगा। अतः हम कह सकते हैं कि सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने दो गुने सॉरी तीन गुने दो गुने एक जोड़ पाँच एक भाज्य संख्या है। तो इस प्रकार से हम लोग सिक्स नंबर का क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए। अब बच गया लास्ट में एक सेवन नंबर का क्वेश्चन क्या है, इसको भी देख लेते हैं हम लोग। इस लेसन का लास्ट क्वेश्चन है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के पास ज़रूर भेजें और वीडियो कैसे लग, कैसी लगती है ये हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। देखिए यहाँ पर है, किसी खेल के मैदान में चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, यानी खेल का मैदान उसके चारों ओर से एक गोलाकार यानी वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लग जाते हैं। यानी सोनिया जो है सो मैदान को जब चारों ओर घूमती है तो एक चक्कर पूरा करने में उसको 18 मिनट का समय लग जाता है। जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट समय लगते हैं। यहाँ पर रवि नाम का एक लड़का है जो 12 मिनट में ही एक चक्कर लगा लेता है और सोनिया नाम की एक लड़की है जो 18 मिनट समय लगाती है। तो मान लीजिए कि वे दोनों एक ही समय पर चलना प्रारंभ करें करके एक ही दिशा में चलते हैं तो कितने समय बाद वह पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? तो ज़ाहिर से बात है, सोनिया एक लड़की है तो उसको ज़्यादा समय लगेगा और रवि एक लड़का है तो थोड़ा फास्ट चल सकता है, इसलिए जल्दी पहुंच जा रहा है। तो ये बारह मिनट पहुंच रहा है, ये अट्ठारह मिनट पहुंच रही है। तो ये दोनों एक दूसरे के पुनः एक ही दिशा में चल करके कितने समय के बाद प्रारंभिक जहाँ से चले थे उस स्थान पर मिलेंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में हम लोग एलसीएम निकालते हैं। क्या निकालते हैं? एलसीएम। तो 18 मिनट और यहाँ पर निकालेंगे किस कितना? 12 मिनट है। तो 18 और 12 का अगर एलसीएम निकाले हम, मिनट को एम लिख देते हैं समझने के लिए, तो यहाँ हो जाएगा दो गुने दो गुने, सॉरी एक मिनट, छत्री अठारह होता है, दो गुने तीन गुने तीन होगा, इसका होगा दो गुने दो गुने तीन। तो इसका हमको निकालना है एलसीएम। यहाँ पर दो गुने दो का पावर एम भी लिख दे रहे हैं मिनट के लिए, एम लिख रहे हैं मिनट के लिए। यहाँ पर देखिए दो गुने तीन के पावर दो मिनट, और यहाँ पर हो जाएगा दो दो के पावर दो गुने तीन के पावर एक मिनट। तो यहाँ पर देखिए एलसीएम, एलसीएम कितना था? अठारह और बारह का। बार बार एक ही चीज़ क्या लिखे, इसके पहले भी लिखे हैं, वही बात यहाँ लिख दीजिएगा। तो अधिकतम घात वाला यहाँ कितना है? दो का पावर दो, और तीन का पावर कितना है? तीन का पावर भी दो है। यहाँ पे देखिए दो दूनी चार, और इसको तीन गुने तीन करेंगे, दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह तीन कितना हो गया? छत्तीस मिनट। यानी वे एक दूसरे के रवि और सोनिया एक दूसरे को प्रारंभिक स्थान पर छत्तीस मिनट के बाद पुनः मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से हमारा आज प्रश्नावली 2.4 1.2 आज पूरी तरह से क्लियर हो गया। अब हम लोग इसके अगला लेसन को कल के क्लास में देखेंगे, अगले क्लास में पढ़ेंगे इसके अगला लेसन में है क्या। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो कमेंट में ज़रूर लिख कर भेजें कि वीडियो कैस, कैसे लगा है, किस प्रकार बन रहा है, ये हमें ज़रूर बताएं।